Hello friends, welcome back to Mom's Adda. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे निबलर्स और टीदर्स के बारे में। क्या होता है nibbler और teether, क्यों बेबी के लिए यूज़ होता है और किस तरीके का nibbler और teether हमें बेबी के लिए परचेज़ करना चाहिए, सब कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक देखना। जब बच्चे के दांत निकलना स्टार्ट हो जाते हैं तो सबसे बेस्ट कंपेनियन बच्चे का होता है nibbler और teether. सबसे पहले बात करते हैं teether होता क्या है। जब बच्चे के दांत निकलने स्टार्ट हो जाते हैं तो बच्चे को गम्स को स्ट्रेंथन करने का, बच्चे को एंगेज रखने का काम teether करता है। ये बहुत सारे कलर, शेप, साइजेस में अवेलेबल होते हैं, जिससे बच्चा teether की तरफ अट्रैक्ट होता है। साथ ही साथ teether पे कुछ टेक्सचर बना हुआ आता है जिससे बेबी के गम्स को सूदिंग इफेक्ट मिलता है। वाटर फिल्ड teether भी आते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं nibbler क्या होता है। nibbler सेम काम करता है teether का, मीन्स वो बच्चे के गम्स को सूदिंग इफेक्ट भी देता है, बच्चे को एंगेज भी रखता है और साथ ही साथ एक और काम करता है बच्चे को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का। मतलब जब आपका बच्चा छः महीने से ऊपर हो जाए तब आप उसको nibbler दे सकते हैं। teether तो आप उसको छः महीने से पहले भी दे सकते हैं। अगर आपके बच्चे की टीदिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गई है छः महीने से पहले तो आप उसको teether दे सकते हैं। तो nibbler के अंदर क्या होता है, हम all type of fruit and vegetable को हम उसमें फिल कर सकते हैं। बच्चा उसको चबाएगा, उसके माउथ के अंदर फ्रूट जूस जाएगा, फ्रूट पल्प जाएगा, तो इस तरीके से उसको टीदिंग में भी सूदिंग इफेक्ट मिल रहा है और साथ ही साथ उसको फ्रूट पल्प, फ्रूट जूसेस में मिल रहा है, जिससे बच्चे को न्यूट्रिशन मिल रहा है। आज मैं आपको यहाँ पर एक teether और nibbler की रेंज शो करूँगी, which is from the brand LuvLap, जो मुझे अच्छी लगी तो मैंने उसको परचेज़ किया था अपने बेबी के लिए। आ, इसको परचेज़ करने के आपको सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। ये luvlap डॉट कॉम और अमेज़ॉन पर अवेलेबल है।
सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं luvlap टीदर्स के बारे में। डिफरेंट टाइप के जो मैंने परचेज़ किए थे। सभी teether luvlap के high quality B P A free material के बने हुए होते हैं, जो कि हीट रेजिस्टेंट हैं और स्टेरिलाइजेबल है। ये अच्छी ग्रिप के साथ आते हैं और ये थ्री मंथ प्लस बेबीज़ के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं हर एक teether के बारे में वन बाय वन। सबसे पहला teether है luvlap silicone teether yum scoops. ये इस तरीके की आइसक्रीम की शेप के अंदर आता है। These are very attractive for baby. These are colourful and comes in beautiful design. Here you can see there is a texture. जब बेबी इसको च्यू करता है तो उसके गम्स को मसाज मिलती है। सॉफ्ट सिलिकॉन मटेरियल का बना हुआ है, एक अच्छी ग्रिप के साथ आता है जिसको बेबी अच्छे से होल्ड कर पाता है। इजी टू च्यू है, इजी टू स्टेरलाइज है। इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा टू फोर्टी नाइन रुपीज़। सभी टीदर्स को परचेज़ करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
नेक्स्ट teether जो सिमिलर है इसी teether की तरह, luvlap silicone teether yellow duck. ये येलो डक की शेप में आता है और ये भी इजी टू होल्ड है, इसमें भी टेक्सचर आपको मिल जाएगा। ये दोनों टीदर्स प्लास्टिक केस के अंदर आते हैं जिसके अंदर हम इसको ईजिली स्टोर कर सकते हैं। नेक्स्ट teether आता है luvlap silicone stick teether. इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा वन फिफ्टी नाइन रुपीज़। इसमें आपको नीचे एक लॉन्ग स्टिक मिलेगी जिसको बेबी होल्ड करता है और ऊपर की साइड ये टेक्सचर मिलेगा जो बेबी के गम्स को मसाज देता है जब बेबी इसको च्यू करता है। तो एक अच्छा teether है, सॉफ्ट सिलिकॉन मटेरियल का बना हुआ है, easy to sterilize and easy to hold है। Next teether name is luvlap sunshine silicone teether set. इसके अंदर आपको टू टीदर्स मिलेंगे। इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा टू सिक्सटी नाइन रुपीज़। दोनों teether अलग अलग शेप में मिलते हैं, एक मून की शेप में मिलेगा और एक सन की शेप में मिलेगा। अच्छे एक कलरफुल डिज़ाइन के साथ आता है जिसकी तरफ बेबी बहुत ही अट्रैक्ट होता है और इसको च्यू करता है। इसके ऊपर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर टेक्सचर मिल रहा है जो बेबी के गम्स को मसाज देता है जब बेबी इसको च्यू करता है। एक लॉन्ग स्टिक इसके अंदर मिल जाता है जिसके बे, जिसको बेबी अच्छे से होल्ड कर पाता है। ग्रिप अच्छी है दोनों टीदर्स की और ये भी सॉफ्ट सिलिकॉन मटेरियल का बना हुआ होता है और इसको हम स्टरलाइज कर सकते हैं। Next teether name is luvlap sea horse silicone teether. इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा टू फोर्टी नाइन रुपीज़। इसके अंदर आपको एक सी हॉर्स की शेप का teether मिलेगा जो कि soft silicone B P A free material का बना हुआ होता है। इसमें भी आपको टेक्सचर मिलेगा जो बेबी के गम्स को मसाज देते हैं ड्यूरिंग टीदिंग प्रोसेस। इसकी भी होल्ड अच्छी है, ग्रिप अच्छी है और बेबी इसको ईजिली होल्ड कर पाता है।
Next teether name is luvlap water filled teether. इस सेट के अंदर आपको थ्री टीदर्स मिलेंगे डिफरेंट शेप और कलर के, सभी अट्रैक्टिव हैं। इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा थ्री थर्टी नाइन रुपीज़। इन सभी teether के अंदर वाटर फिल्ड होता है, डिस्टिल्ड वाटर होता है जो बेबी के लिए बहुत ही सेफ होता है। इसको हम रेफ्रिजरेट कर सकते हैं, कूल करके बेबी को दे सकते हैं जिससे बेबी के गम्स को आराम मिलता है टीदिंग प्रोसेस के दौरान। इसकी ग्रिप अच्छी है और इसके ऊपर टेक्सचर बना हुआ होता है जो बेबी के गम्स को मसाज भी देता है। ये सॉफ्ट सिलिकॉन मटेरियल के बने हुए होते हैं जो ईज़िली जिसके अंदर से ईज़िली वाटर बाहर नहीं आता है। इसके ऊपर कोई आप शार्प चीज़ लगाएंगे तभी वाटर बाहर आ पाएगा।
टीदर्स के बाद अब हम डिस्कस कर लेते हैं luvlap nibblers के बारे में। यहाँ पर मैंने थ्री अलग अलग डिज़ाइंस के nibbler परचेज़ किए हैं जिनके बारे में मैं आपको उसको बताऊंगी और साथ ही साथ इनको यूज़ कैसे किया जाता है वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। सबसे पहला nibbler है luvlap pearly food and fruit nibbler. ये एक बहुत ही अट्रैक्टिव डिज़ाइन के साथ आता है, साथ ही में इसमें एक एक्स्ट्रा टीथ दिया गया है। इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा टू वन नाइन रुपीज़। चलिए इसको देखते हैं अंदर से किस तरीके का दिखता है ये nibbler.
इसका जो हैंडल दिया गया है इसमें एक रैटल दिया गया है जिसकी साउंड से बेबी इसकी तरफ अट्रैक्ट होता है। ग्रिप भी अच्छी है इसकी, तो एक cute design plus sound baby को मिल जाता है जिससे बेबी इसकी तरफ अट्रैक्ट होता है। इस वीडियो में मैं आपको टीट भी चेंज करना बताऊंगी, किस तरीके से इसके टीट को चेंज किया जाता है। यहाँ से लॉक ओपन करके इसमें हम फ्रूट या वेजिटेबल को इंसर्ट कर सकते हैं और इसमें आप ये होल्स देख पा रहे होंगे, इसके थ्रू फ्रूट जो हमने इसमें फिल किया था उसका जूस बेबी के माउथ में जाता है। तो चलिए टीथ चेंज करना देख लेते हैं। दोनों का साइज़ अलग अलग है। जब आपका बेबी छोटा है तो आप छोटा टीथ यूज़ कर सकते हैं, जब आपका बेबी बड़ा हो जाए, जब उसकी फ्रूट फूड रिक्वायरमेंट बढ़ जाए तो आप बड़ा टीथ यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से हम टीथ को चेंज कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट nibbler है luvlap bunny rabbit food and fruit nibbler. इसका एम आर पी आपको मिल जाएगा वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। इसमें सिर्फ डिज़ाइन का ही फ़र्क है तीनों nibbler के अंदर। ओनली डिज़ाइन, हैंडल का डिज़ाइन या फिर कैप का डिज़ाइन चेंज हो रहा है। इसके साथ भी हमें एक एक्स्ट्रा टीट मिलता है। ये देखिए इसका हैंडल क्यूट रैबिट के ईयर जैसा है, ग्रिप अच्छी है, सेम उसी तरीके का nibbler है। ये इसमें कैप दिया गया है प्रोटेक्शन के लिए और टीट में के साइज़ में आप डिफरेंस देख पा रहे होंगे। जब बेबी छोटा है तो छोटा टीट यूज़ कीजिए, बड़ा हो जाता है तो बड़ा टीट यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट nibbler है Luvlap Joy Star food and fruit nibbler. इसमें भी हमें एक एक्स्ट्रा टीट मिल जाता है और इसका एम आर पी है one ninety nine rupees. Work इसका भी सेम ही है, ओनली डिज़ाइन का ही डिफरेंस है। ये देखिए इसमें यहाँ पर स्टार का डिज़ाइन मिल जाता है, ग्रिप अच्छी है, सेम उसी तरीके से यूज़ होगा जिस तरीके से हमने पहला वाला nibbler देखा था। इसमें भी एक प्रोटेक्टिव कैप मिलती है हमें। चलिए अब हम देखते हैं इसको यूज़ कैसे किया जाता है। इसमें मैं आपको यहाँ पर कुछ फ्रूट्स फिल करके दिखाऊंगी। इसमें आप वेजिटेबल भी फिल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर ऑरेंज फिल करके आपको दिखा रही हूँ। ऑरेंज को पीसेस में कट करेंगे और इसके बाद इसको nibbler में फिल कर देंगे और ऊपर से इसका हैंडल को बंद कर देंगे। इसके बाद ये nibbler रेडी टू यूज़ है। इसके जो होल्स होते हैं इसके थ्रू बेबी के माउथ में इसका फ्रूट जूस जाता है। जब बेबी इसको च्यू करेगा तो जूस बेबी के माउथ के अंदर जाएगा। नेक्स्ट मैं आपको इसमें बनाना फिल करके दिखाती हूँ। थोड़ा सा बनाना लेंगे और उसको पीसेस में कट करेंगे। अब इसको nibbler में फिल कर देंगे कुछ इस तरीके से प्रेस करते हुए और ऊपर से हैंडल को बंद कर देंगे।
अब ये nibbler बनाना के साथ बेबी को देने के लिए रेडी है। आप देख पा रहे होंगे इसके होल्स के थ्रू किस तरीके से बनाना का मैश बाहर आ रहा है, जो बेबी के मुंह में धीरे धीरे जाएगा और बेबी इसको एंजॉय करेगा। नेक्स्ट मैं आपको एप्पल इसमें फिल करके दिखा रही हूँ। मतलब सारी ही फ्रूट्स और वेजिटेबल को आपको छोटे छोटे पीसेस में कट करके इसमें फिल करना है, या फिर आप उसको कस के भी डाल सकते हैं। कोई वेजिटेबल जैसे गाजर हो गई, उसको कस के आप इसमें फिल कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसमें प्रेस करते हुए फिल कीजिएगा और हैंडल बंद कर दीजिएगा और एप्पल भी बेबी को देने के लिए रेडी है। I hope guys आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. See you.